बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का राजरशी क्लासिस पर हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं CMP Degree College के Total Counseling प्रक्रिया के बारे में कैसे आपको पता लगेगा आपको क्या फिल करना है किस वेबसाइट किस पोर्टल पर आपको सारी इंफोर्मेशन मिलेंगी इसके साथ एक किन किन सब्जेक्ट की कट ओफ आ गई है और आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं सारी चीजों के बारे में आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है तो वीडियो को बहुत ही आराम से बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा ताकि जो सारी आपके डीटेल्स हैं जो बाद में फिर आप लोग कंफ्यूज होते हैं उस चीज को न हो इसके लिए ध्यान से कंसेंट्रेट होकर देखेगा कहां पर क्या चीजों को बताई जा रही है ठीक है तो चलिए वीडियो के करते हैं शुरुआत लेकिन उसके पहले जो भी लोग पहली बार चनल पर विजिट कर रहे हैं पहली बार चनल पर इस वीडियो को देख रहे हैं अब धीर धीरे उनके भी जो है आपके कट ओफ आएंगे और वहां पर भी आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी कुछ का ओफ-LINE होगा कुछ अफ-LINE होगा ओफ-LINE में मैंने बताया था कल तीन गल्स कॉलेज का एसे स्खन्ना का इन लोगों का बताया था और अब जिसका online एसे CMP का तो CMP का जो है आप कहीं भी हो अलहाबाद में या अलहाबाद के बाहर आपको online portal से आप इसके easily कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं हार एक step मैं आपको खुद भी करके दिखाऊंगी ये इसका main portal है आपको क्या करना है आपको नहीं पता तो सीधा जाईए अपने google पे google पे देखिए मैंने simple जो है आप या तो बोल लीज़े या लिख दीज़े CMP degree college जैसे ही आप सिर्फ इतना लिखेंगे google पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का interface आएगा इसमें जो पहला वाला ही है आप देख सकते हैं CMP degree college जो है यही आपको first वाला click कर देना है इसको click करते ही आपके सामने इसका portal यहाँ पर open हो जाएगा अब यहाँ पर हमें जिससे काम है नीचे आप देखेंगे तो और भी सारी चीज़ें है हमें क्या कराना है कराना है हमें admission तो admission हम यह portal पर click करेंगे अब देखिए इसमें जो cutoff आई है जो main campus है कुछ cutoff आपको ऐसा दिखेगा कि जो main campus में जो cutoff अभी चल रही है उससे कुछ number आगे पिछे होगा क्योंकि CMP मैंने पहले भी बताया है कि इसकी cutoff में campus से थोड़ी बहुत इधर-उधर रहती है और कुछ विश है कि cutoff तो जादा भी हो जाती है उसका main reason क्या होगा कि जो seat है आपके उसकी वज़े से क्योंकि वहाँ हो सकता है seatों की संक्या कम हो यहाँ वो seat available है तो competition जादा होगा तो main सी चीज़े cutoff आपका high जाएगा clear एतनी बात अब यहाँ admission portal पर मैंने click कर दिया है अब admission portal के बाद आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें लिखी हुई दिख रही है अपने सामने जब आप भी अपने phone से इसको करेंगे तो आपके सामने भी ऐसी चीज़ें आएंगी तो इसका मतलब मैं आपको बताती हूँ आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं मैं एक बार visit करके मैंने सारी चीज़ों को go through हो गई हूँ कि क्या क्या चीज़ें लिखी है इनका कहना है कि जैसे जब हमने main campus की counseling करी तो उसमें भी ये चीज़ था कि आपको PGAT role number ही अपना यूज़ करना है तो यहां इनका कहना है कि आपका जो विशे है जैसे मान लिजे कि अपने subject code के साथ आपको अपना application number या फिर PGAT का role number admission portal पर यूज़ करना है जैसे कि मान लेते हैं आपको BALB subject के लिए क्या करना है login करना है तो आप सबसे पहले ये आपका starting में जो BALB के 23 लिखा हुआ है ये आपका सारे में 23 आपका लिखा रहेगा I think ये year का यूण लोगों ने बनाए कि 2023 है तो 2023 इसके बाद subject का नाम लिखेंगे आप ठीक है जैसे मान जाए ये तेई से आपका तो 23 BALB subject का नाम फिर CUET application number या role number दोनों एक ही आपका जो application number या फिर role number जैसा लिखा रहेगा आपके उसमें open करने पर वही चीज़ आपको लिखना है अब जैसे इन्होंने दे दिया कि 23 BALB आप मान लेते हैं कि example इन्होंने यहाँ पे दिया है कि रोल number इतना है ठीक है जितना भी आपकी 0 है लास्ट में 1 एक 1 तो 23 BALB फिर आपका 1 और फिर वो 0 आपको लिख देना है ऐसे यह आपको सब करना है तो देखिए कहीं अगर रोल number लिखा है तो भी आपको वही चीज़ लिखना है confused मत होईएगा पहली बात अभी मैं आपको फिल करके भी दिखा दूँगी एक दो example के तौर पे तो जैसे माली जापको English भरना है तो आपको कुछ नहीं करना जैसे यहाँ पर दिके सब subject कर दिया है कि आपको कैसे क्या क्या चीज़ें भरनी है और ये भी ध्यान रखिएगा कि सबका नहीं जैसे यहाँ पे BALB short में है तो इसने पूरा लिखा है यहाँ जो आपका subject है एक बार उसको देख लिजेगा जैसे देखिए आप अगर ध्यान से देखेंगे तो जैसे आपका BSC mathematics है तो BSC math पूरा नहीं लिखा है इन्होंने इन्होंने सिर्फ BSC का BSC लिया और math कम M ले लिया बस उसके बाद जो आपका roll number है वो इसी प्रकार से जो छोटे LLB है तो इसका पूरा आ जाएगा जोलोजी है जैसे तो देखें सिर्फ जूल जडबल ओ लिया है बोटनी है तो सिर्फ BOT लिया है chemistry है तो CHE लिया है physics है तो दो या तीन letter starting के ले लिए इसी तरह English है तो आपका ELI English वाले ध्यान देंगे ENG नहीं लिया है ELI लिय करेंगे ठीक है इसी के साथ देखिए बाकी सबका तो ठीक है संस्क्रिक पॉलिटिकल साइकॉलजी सबके starting के three words इन्होंने ले लिये हैं इसको आप ध्यान देंगे जब form को fill करेंगे CMP के लिए इसके साथ यहां पर इन्होंने बताया है कि अगर कोई बच्चा है जिसको क्य क्या करना है admission लेना है मान लिजे दो सब्जेक्ट में multiple registration कराना है तो वो दो बार कराएगा ठीक है दो बार अलग-अलग registration कराएगा एक registration से उसका काम नहीं बनेगा इतनी बात है यही इसमें जो है कहा गया है ठीक है चलिए इतनी बात है अब इसके बाद हम इसको cross करेंगे आप इसके बाद देखिए आपका और पहले मैं आपको cut off दिखा देती हूं क्या क्या विशेक है उसके बाद हम लोग इसके उपर बात करेंगे तो cut off के लिए देखिए आप नीचे जैसे जाएंगे आपके सामने आ जाएगा और यहां पर देखिए step भी दिया है कि online admission कैसे क उपर है देखिए unreserved के लिए है मैंने unreserved का क्या theory है क्या यह होता है यह मैंने पहले भी बताया है मैं इस वीडियो में भी बता देती हूं देखिए unreserved जैसे मालीजे 100 नंबर दिया है और आप कहेंगे कि भई हम तो OBC category से तो क्या हम apply कर सकते हैं तो जी आप बिलकुल apply कर सकते हैं अगर आपका 100 नंबर या 100 नंबर के ऊपर है तो आप बिलकुल apply कर सकते हैं लेकिन अगर आपका 100 नंबर के नीचे है तब अभी आप counseling नहीं करा पाएंगे बात एकदम सफस्ट हुई है आपको कि अगर unreserved है अगर 100 नंबर है unreserved category का आप EWS के हैं आप OBC के हैं SC के हैं ST के हैं अगर कोई proper जो है category नहीं दिया है तो आपको इंतजार करना है और अगर 100 नंबर पतलब जितनी cutoff गई है अगर उसके नंबर उतना या उससे ज्यादा नंबर है तब आप यहां पर counseling करा सकते हैं अब इसके बाद आप देख सकते हैं कि 1500 नंबर ancient history में English में 130 या इसके उपर है वो करा सकते हैं जोग्राफी में डेड़ सो या इसके उपर संस्क्रित वालों का all है उर्दू वालों का all है botany का 180 एब आइगेस यह botany का जो cutoff है यह आपके main campus campus के इर्दिगेड या उसके ही एकदम आसपास है msc chemistry का 142 या इसके उपर mathematics का दिया है 125 या इसके उपर msc geology का 173 या इसके उपर है ठीक है यह सारी आपकी cutoff subjects की given है यह आपको cmp degree college के main website पर जैसे मैंने open करके दिखाया नीचे ही मिल जाएगी कोई दिक्कत की बात नहीं आप आराम से देख सकते हैं यहाँ पर भी आपको दिखा दिया जो भी आपका subject उसको सबस्चता के साथ देख सकते हैं कोई अगर problem आती है तो यहाँ पर admission support के लिए बनाया भी गया है यह भी अच्छी बात है इसके साथ अब हम देखेंगे कि क्या क्या इनकी प्रक्रिया है जैसे contact और email address यह सभी चीजे कर सकते हैं देखें नीचे जब हम स्क्रॉल करते हैं तो यह बता रहा है कि यह कैसे कारे करता है जो इनकी website है सबसे पहले आप अपने आपको login करेंगे क्या करेंगे login जो अभी हमारे पास है और login आप कैसे करेंगे login with your enrollment number as your user ID and password बोथ तो आपको दोनों चीज़े यूज़ करनी है प्रोफाइल को अपडेट करना है अपडेट आपको करेंगे सिमाने इमेल आईडी मुबाइल नंबर यह सारे चीज़ें अगर उसमें पुराना मुबाइल नंबर है तो नया डाल करके अपडेट करके उसको सेफ कर देना है clear है यह दूसरी चीज़ें है फिर तीसरे में आपको सब्जेक्ट अपना सेलेक्ट करना है अगर जरूरत है तब ठीक उसके बाद फीज की डीटेल है कि फीज के पहले आपको सारी चीज़ें दी रहती है इतने तो educated हैं ही आप लोग की फीज डीटेल है फिर transaction ID on the screen कह रहा है कि जब आप payment complete कर देंगे तो आपके सामने screen पर क्या आएगा order ID आएगा और transaction ID दो ID आएगा वहां से आपको print बटन पर click करके या तो print और save the fees receipt जो fees receipt आपके सामने आएगी न यहां आपने fees submit कर दिया है इस course के लिए तो आपको उसको या तो आप print करेंगे त उपर teen dot बना रहता है उसमें से आपको क्या कर लेना है save कर लेना है या फिर अगर send का option होगा तो आजकल WhatsApp पे अपने भी number पर send कर सकते हैं कहीं भी अपने दोस्त को जिसको भी आप समझते हैं send वहां कर सकते हैं mobile में खुद भी save करके रख ले ठीक है clear हो गया तो इतनी चीज number और roll number के साथ enroll करना है अब यहां जो अभी मैंने starting में आपको साली चीज़ें पढ़कर के बताई थी न वहीं चीज़ आपको करनी है जैसे मान लेते हैं कि आपका माली जब B.A.L.B. ही है ठीक है मान लेते हैं कि आपका B.A.L.B. है तो आपको सबसे पहले क्या use करना है तो वो आप यहां पर use कर लेंगे उतना use करने के बाद तब आप यहां पर कर देंगे क्लियर है इसके बाद जो आपका date of birth रहेगा date of birth जो है आपका password रहने वाला है यहां पर जो है और यहां remember me पर कर देंगे तो आपको बाद में भी जब आप दुबारा login करने आएंगे तो आ आपको यार दिलाएगा Google में आजकल ऐसी चीज़ें होती हैं अगर इनकेस आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो यहां पर फॉगेट पासवर्ड का भी option दिया हुआ है आप यहां से यूज करने के बाद login कर देंगे उसके बाद आपके सामने सारी चीज़ें आ जाएंगी क्लियर है एंड यह आपका है स्टेप्स पॉर ओनलाइन एडमिशन तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जब मैंने उस लिंक को क्लिक किया है तो वहां पर आपका डिग्री कॉलेज में पीजी और यूजी दोनों के एडमिशन के के लिए यहां पर आपको instruction दिया हुआ है कांस्लिंग की स्टार्ट टाइम है बाराः बजे रात से कांस्लिंग की जो एंड है वह एक बजे दोपहर में है और सीट अलॉुर्टमेंट आपको कांस्लिंग के बाद तीन बजे से यहां पर होगा। अब आप कैसे counseling में online participation कर सकते हैं तो CMP के इस आपको link पर चले जाना है, यह वही link है जो आप Google से भी easily जो मैंने आपको step बताया है, उससे भी जा सकते हैं, इसके बाद register आपको कराना है portal पर PGAT, मतलब UG के बच्चे हैं या PG के बच्चे हैं, तो वो date of birth के साथ क्या कर सकते हैं तो UG वाले भी अपने PGAT role number as it is जो था है, UG आप PG दोनों लोग करा सकते हैं, साथ में date of birth का use करके यहाँ पर उस चीज को कर सकते हैं, अब जैसे देखिए इन्होंने यहाँ पर बताया है, कि जैसे कि अगर आपका यहाँ पर PGAT, तो सबसे पहले यहाँ पर आपको यहाँ स आपको अपना ID create करनी है, password create करना है PGAT के लिए, उसके बाद second में आप यहाँ जाएंगे PGAT का role number और date of birth यूज करके आप register कर देंगे, ठीक है, रजिस्टर करने के बाद देखिए, यहाँ कह रहा है कि login to the portal with PGAT and the password created by you, जो आपने बनाया है, मतलब कि यहाँ से जो आपने login कर के password बनाया है, उसको यहाँ पर use करके फिर आप register करेंगे, उसके बाद register for today's counseling की, आज के counseling में जैसे कि इन्होंने cutoff रोज रोज अगर निकालते हैं जब तक इनका होता है, तो यह जो आपकी cutoff आएगी, अभी second आएगी, third आएगी, तो उस cutoff में आपका जिस दिन रहेगा, वहाँ पर आप लिखेंगे register for today's counseling, अगर आपका number उस दिन के merit में आ रहा है, उसके बाद आप counseling की fees को payment कर देंगे, उसके बाद documents को submit करेंगे, अब यहाँ document में देखिए important है 10th की mark sheet और certificate, 12th की mark sheet और certificate, cast certificate, जिसका जो है, अगर NCC यह सब है, तो वो सब certificate, इसको कर देंगे, अगर आपके पास, जो है, if currently not a student of University of Elhabad degree या certificate, इनका कहने का मतलब है, अलहाबाद से कोई भी संबध्धित आपके उसमें affiliated में, main campus में आप पहले पढ़े हैं, UG किये हैं, अगर, तो यहाँ पर आपको तब यहाँ पर mark sheet और TC देने की जरूर नहीं है, उसके बाद आप यह सब्सक्राइगा, save and lock the choice की, आपने जो subject को चुना है, उसको आप save कर रहे हैं और lock कर रहे हैं, otherwise you will not be able to participate in the counselling, अगर आपने save और lock नहीं किया है, तब आप यहाँ पर counselling में participate नहीं कर पाएंगे, इस बात को ध्यान दीजेगा, Relogging to check your counselling status after 3 p.m. इसके साथ ही दोबारा से जो आपने password और अपना वो बनाया है, जैसे आप उसको enter करेंगे second time जब आप आएंगे, तो आपको वही जो आपका roll number और जो password आपने create किया है, उस password के base पे दोबारा से आप login करेंगे, और 3 बजे के बाद, क्योंकि आपको कहा ग तो इसमें लिखा हुआ है starting में कि भाई 12 बजे से आपका शुडू होगा और उसके बाद 1 बजे तक आपका counselling खतम होगा और 3 बजे से seat allotment होगा, तो 3 बजे के बाद दोबारा से आप जो है login करेंगे और देखेंगे कि आपकी seat confirm हुई है या नहीं, subject choice करने के बाद save और log क टिक करना बिल्कुल न भूले, deposit your fee if you have been allotted a seat within 24 hours, पहले तो देखें, counselling fees आपको पहले ही भर देनी है, counselling fees भरने के बाद ही document ये सारी चीज़ें आप करेंगे, मतलब counselling के लिए eligible है, उसके बाद जब आपको seat confirm हो जाती है तो 24 घंटे के बीतर आपको fees जमा करनी है, अगर न following documents at the respective counter in CMP degree college, प्रयाग राज, transfer certificate, and epidefit, अगर देखिये, आपने online ले लिया, उसके बाद देखिया, आपको क्या करना है, transfer certificate, आपको जाके submit करना है, and epidefit, pro pharma, is available on the CMP admission portal, यहाँ पे आपको एक epidefit, जो है, portal पर ही मिल जाएगा, two copy of fees receipt, यह भी आपको लगाना, migration, not from UP board student, ठीक है, UP board का बच्चा है, तो उससे यहाँ पर नहीं चाहिए, migration, ठीक है, इतना clear हुआ, तो यह चीज़ आपको यहाँ पर submit करनी है, देखिये, जो epidefit बनवाएंगे, तो वो आपको जाके तहसील से नहीं बनवाना है, उसका pro pharma कह रहा है कि वो CMP के admission portal पर given रहेगा, मैं आपको submit करना है, ठीक है, अगर आपको CMP degree college में admission लेना है, अगर आपको कोई भी समस्या है, तो यहाँ पर आप 24 into 7 आप इस पर भी mail कर सकते हैं, इसके साथ ही यहाँ पर आपका जो है, नमबर भी दिया हुआ, इस नमबर पर भी call करके, आप यहाँ ते अगर आपको कोई problem ह related to counseling admission, तो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं, so this is all about the CMP degree college counseling procedure, उमीद है कि आपको counseling procedure समझ में आया होगा, कोई समस्या है, तो comment section on है, आप वहाँ लिख कर बता सकते हैं, इसके साथ ही जैसे ही कोई और update आती है, आप तक उसको तुरंद पहुचाया जाएगा, और चैनल को अभी